नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक व्यास और हमारे इस कार्यक्रम बीच बहस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, हमारा ये कार्यक्रम समसामयिक विषयों के साथ साथ आम जन की समस्याओं के निस्तारण पर आधारित है। आज का हमारा विषय है ग्रामीण भू राजस्व के मामले और उनका निस्तारण। और इस विषय पर चर्चा के लिए आज हमारे स्टूडियो में आमंत्रित हैं जयपुर जिले की बस्सी तहसील के तहसीलदार प्रेमराज मीणा जी। प्रेमराज जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आपने हमारे काश्तकारों के लिए समय निकाला, इसके लिए हम आपके आभारी हैं। आप जैसा कि जानते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में भू राजस्व से जुड़े बहुत सारे मामले होते हैं, बहुत सारी समस्याएं होती हैं जिनको लेकर काश्तकार हमेशा परेशान होता है। तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि उनका निस्तारण कैसे हो ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके और उनकी परेशानियों का निस्तारण हो सके। ग्रामीण क्षेत्रों में भू राजस्व के इस कौन-कौन से इस तरह के मामले होते हैं जिनको लेकर काश्तकार परेशान होते हैं और उनका निस्तारण हम कैसे कर सकते हैं या आपका विभाग उनका निस्तारण कैसे करता है?
वर्तमान समय में अगर भू राजस्व संबंधी मामलों को हम देखें तो कई प्रकार से इनको हम विभाजित कर सकते हैं। अगर हम देखें भू राजस्व संबंधी न्यायालय के केस होते हैं, कुछ समस्याएं हमारे काश्तकार भाइयों को जमाबंदी संबंधी आती है जिसमें कि उनका नाम सही नहीं होता, नाम में कहीं जाति में गलती हो जाती है, कहीं उनके एड्रेस में गलती हो जाती है। कुछ काश्तकारों को अपनी ज़मीन के हस्तांतरण के बाद में उनका जो मालिकाना हक है, उस मालिकाना हक को लेकर के जो नामांकन दर्ज होते हैं उस नामांकन संबंधी समस्याएं आती है। और वर्तमान में हम एक नई समस्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे हमारी आबादी बढ़ रही है वैसे वैसे ज़मीन के टुकड़े और खंड ज़्यादा हो रहे हैं। तो ज़मीन को लेकर के आपसी भाई बंधुओं के बीच में पारिवारिक विवाद ज़्यादा बढ़े, जिसके कारण एक सीमा ज्ञान और एक पत्थरगढ़ी के प्रकरण सबसे ज़्यादा वर्तमान समय में विवाद के कारण बने हुए, जिसके कारण पारिवारिक टकराव भी हमारे किसान भाइयों के बीच में ज़्यादा बढ़ा है।
विवाद ज़्यादा होते हैं, सही कह रहे हैं, कारण बने हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो इनको वो कैसे निस्तारित करें ताकि उनको परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े और वो आसानी से इनका उपाय ढूंढ सकें, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
अगर हम देखें इन राजस्व जो प्रकरण है जिनका हमारे किसान साथी सामना करते हैं, इनके निस्तारण के लिए पूर्व में तो सारी प्रक्रिया ही ऑफलाइन थी, लेकिन वर्तमान में हमारे राजस्व विभाग के द्वारा कई तरह की सेवाएं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करवाई गई है, जिनका हमारे किसान साथी वर्तमान में बेहतरीन तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं और अपना राहत प्राप्त कर रहे हैं। अगर मैं बताना चाहूँ तो नामांकन के संबंध में आज पूरे राजस्थान में सारी प्रक्रियाएं ऑनलाइन हो चुकी है। सारे नामांकन ऑनलाइन ही प्लेटफॉर्म पर दर्ज किए जाते हैं और एक समयबद्ध तरीके से उनका निस्तारण किया जाता है। अगर कोई भी नामांकन टाइम बार होता है तो उसको ऑटोमेटिक ही अपने उच्चाधिकारियों के पास आ जाता है और उसका निस्तारण समयबद्ध तरीके से किया जाता है। पहले हम देखते थे कि कई प्रकार से ज़मीनों का स्थानांतरण के मामले जो कि पाँच पाँच दस दस साल में नामांकन नहीं होते थे, वो आज बिल्कुल टाइम बाउंड समय में निस्तारित किए जा रहे हैं। अगर हम सीमा ज्ञान और पत्थरगढ़ी के, जैसा मैंने पहले ही बताया था कि पारिवारिक टकराव और उलझने ज़्यादा बढ़ी है, इन प्रकरणों के निस्तारण के लिए भी वर्तमान में राजस्व विभाग द्वारा एक ईटीएस सर्वे प्रणाली नई चालू की गई है।
जी।
वो पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे ही अभी कुछ तहसीलों में चालू की गई है।
जी।
हम आज वर्तमान में इस स्थिति में है कि हम ज़मीन की अच्छी से अच्छी तरीके से पैमाइश करवाकर उन मामलों का भी निस्तारण करवाते हैं। अगर हम जमाबंदी की बात करें तो जमाबंदी में पहले किसी भी तरह का अपडेशन समय समय पे नहीं होता था।
जी। हम्म हम्म।
आज राजस्थान की लगभग सभी तहसीलों की जमाबंदियां ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध है और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है तो हर काश्तकार अपनी ज़मीन की जो भी रिकॉर्ड है उस रिकॉर्ड को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे घर बैठे देख सकता है और देख करके उसमें किसी भी तरह की कोई त्रुटि है तो तत्काल वो अपने नियरेस्ट तहसील में या पटवारी के पास या भू अभिलेख निरीक्षक के पास संपर्क करके उनका समाधान करवा सकता है।
नहीं, इसके लिए आ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन अगर मान लीजिए जैसा कि आजकल ई मित्र सुविधा केंद्र सब जगह पे मौजूद हैं, गांव में भी मौजूद है, कस्बों में भी मौजूद है, तो क्या ये सब सुविधाएं वहाँ प्राप्त की जा सकती है? ई मित्र पे जाके काश्तकार या कोई भी आम ग्रामीण आदमी अपनी समस्याओं को लेकर वहाँ जाए और वहाँ आपके भू राजस्व का पोर्टल खोल के उन पे उनसे वो उन समस्याओं का निस्तारण पा सकता है?
देखिए, आपका ये सवाल बहुत अच्छा था। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सारी जो सुविधाएं राजस्व विभाग द्वारा हाल ही में शुरू की गई है वो सारी ई मित्र के थ्रू ही हमारे किसान साथी को उपलब्ध होगी।
जी। जी हाँ।
मैं क्रमवार बताना चाहूँ कि जम
और ई मित्र हर पंचायत के मुख्यालय पर उसका केंद्र मौजूद होता है। ये हमारे दर्शकों को मैं भी बताना चाहूँगा कि जो ई मित्र होता है वो आजकल हर पंचायत में मौजूद होता है, वहाँ पे ये अपनी समस्याओं का निस्तारण पा सकते हैं।
मैं क्रमवार बताना चाहूँ तो ई मित्र के थ्रू आज हमारा किसान भाई है वो अपनी ज़मीन की जमाबंदी ऑनलाइन ई मित्र के माध्यम से उसका डिजिटल साइन की जमाबंदी जो पहले पटवारी जारी करता था वो अब तहसीलदार के डिजिटल साइन से जमाबंदी प्राप्त होती है।
जी। हम्म हम्म।
जो भी उसकी फीस होती है, फीस का टोकन काटा जाता है ई मित्र पे और टोकन कटवाने के बाद में तत्काल विद इन दो मिनट के अंदर ही अपनी जमाबंदी की प्रति प्राप्त कर सकता है।
यानी आप ये कहना चाहते हैं कि अब पटवारी के पास काश्तकार या ग्रामीण भाई को जाने की ज़रूरत नहीं है, वो सीधा ई मित्र पे जाए और वहाँ से सीधा अपना रिकॉर्ड निकलवा करके उसकी प्रति प्राप्त कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल सही जानकारी दी आपने।
दूसरा, अगर नामांकन संबंधी प्रक्रिया जो पहले ऑफलाइन प्रक्रिया थी और उस प्रक्रिया में इतना समय लगता था कि हमारा किसान साथी भयंकर परेशान हो जाता था, आज वही किसान नामांकन करवाने के लिए भी ई मित्र के थ्रू ऑनलाइन एप्लीकेशन हमारे पोर्टल पे भेज देता है और ऑनलाइन एप्लीकेशन आने के बाद में उसी दिन से उसका समय काउंट होना प्रारंभ हो जाता है, जो कि पटवारी के लिए सात दिन का होता है, भू अभिलेख निरीक्षक के लिए दस दिन का होता है और संबंधित तहसीलदार तहसीलदार के लिए तीस दिन का होता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
इस प्रकार कुल मिलाकर के सैंतालीस दिन में एक नामांकन का निस्तारण होना वर्तमान में तय है। उसके आगे किसी भी सूरत में वो नहीं जा सकता।
अनिवार्य है,
जो पहले लगभग सालों गुजर जाते थे उसके बाद भी नामांकन नहीं होता था।
इसलिए ग्रामीण भाई या काश्तकार को अब तहसील के चक्कर लगाने की भी ज़रूरत नहीं रही।
जी, बिना काम के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है।
हाँ हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। प्रेमराज जी, ये जो गांव में भू राजस्व के मामले होते हैं उनको लेकर काश्तकार तो खैर परेशान होता ही है, लेकिन उनकी समस्याओं के निस्तारण के लिए आपके विभाग से अगर वो संपर्क करें, मुख्यालय पे संपर्क करें, तो वहाँ कौन सी सुविधाएं उनको प्राप्त हो सकती है?
देखिए, वर्तमान समय में हर पटवार मंडल पे पटवारी नियुक्त है और तीन से चार पटवारे के ऊपर एक भू अभिलेख निरीक्षक नियुक्त है।
जी।
और अगर बड़ी तहसील है तो बड़ी तहसील को भी तोड़ करके संबंधित पाँच या दस पटवार मंडलों को मिलाकर के उप तहसील बनाई गई है और उप तहसीलों को मिलाकर के तहसील बनाई गई है और प्रत्येक जगह पे कार्मिक नियुक्त है।
हम्म हम्म।
अगर काश्तकार को अपनी कोई भी समस्या है तो सर्वप्रथम तो उसे अपने पटवारी के पास ही संपर्क करना चाहिए। अनावश्यक रूप से तहसील कार्यालय में आकर के अपना समय और अपना पैसे की बर्बादी नहीं करनी चाहिए। और कई सारी सुविधाएं तो उसको अपने जो पंचायत हेडक्वार्टर पे ई मित्र सेवा केंद्र है वहीं से उसको ऑनलाइन प्राप्त हो जाएगी।
जी।
इसलिए उसको पटवारी के पास भी कम से कम जाना चाहिए, अपनी ऑनलाइन जो सेवाएं उसका बेहतरीन तरीके से उसको फ़ायदा उठाना चाहिए।
मतलब सबसे पहले आप ये कह रहे हैं कि वो ई मित्र पे जाए और ई मित्र पे अगर समस्याओं का निस्तारण ना हो सके तो फिर वो पटवारी से संपर्क करे या फिर वो फिर उसके बाद आपके मुख्यालय पर संपर्क कर सकता है।
जी बिल्कुल।
लेकिन आपने जैसा बताया कि ई मित्र से जो टाइम बाउंडेशन है, जो समय आपने बताया सैंतालीस दिन का, उसके अंतर्गत या उसके अंदर अंदर हर ग्रामीण भाई या हर काश्तकार की जो भी समस्या आप ई मित्र पे रजिस्टर्ड करवाते हैं उनकी समस्याओं का निस्तारण अवश्य इन दिनों में हो जाता है।
जी बिल्कुल।
बहुत अच्छा है प्रेमराज जी।
अभी हाल ही में राजस्व विभाग द्वारा IT का यूज करते हुए कृषि क्षेत्र में कुछ नवाचार शुरू किए गए हैं। मैं बताना चाहूँगा, एक तो कृषि रहन पोर्टल, एक स्वतः नामांकन प्रक्रिया, ऑनलाइन गिरदावरी, ऑनलाइन जमाबंदी और अन्य तरह के जो प्रमाण पत्र है, चाहे वो खाते का डिवीजन करवाना हो, चाहे गैर खाते गैर खातेदार से खातेदार प्राप्त करनी हो, वो सारी प्रक्रियाएं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करवाई गई है, जिसके लिए काश्तकार साथी ऑनलाइन अपने ई मित्र पर जाके आवेदन पत्र प्रस्तुत करेगा और उस आवेदन पत्र पर संबंधित तहसील या पटवारी या गिरदावर समयबद्ध तरीके से कार्रवाई करते हुए उसका निस्तारण करेंगे।
अच्छा, लेकिन ये एक बहुत बड़ा नवाचार हुआ है क्योंकि ऑनलाइन होने से जो ट्रांसपेरेंसी आई है काम में, क्योंकि पहले ऑनलाइन प्रक्रिया नहीं थी, ऑफलाइन थी। काश्तकार हो या हमारा ग्रामीण भाई हो, वो या तो पटवारी के यहाँ जाता था, वहाँ भी बहुत सारी समस्याओं का, आप जैसा जानते हैं, बहुत सारी समस्याओं का सामना उसे करना पड़ता था। तहसील मुख्यालय गाँव से बहुत दूर हुआ करता था, तो वहाँ जाने में उसका एक दिन दो दिन, और वहाँ भी अगर कोई नहीं मिला, संबंधित अधिकारी नहीं मिला, संबंधित बाबू नहीं मिला, तो उसको वापस वो समय वेस्ट करके आना आना पड़ता था। लेकिन ये जो ऑनलाइन प्रक्रिया हुई, ये बहुत एक बहुत ही ट्रांसपेरेंसी के साथ एक आसान प्रक्रिया हुई, ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है हमारे किसान भाइयों के लिए और ग्रामीण भाइयों के लिए। इसके बारे में आप और क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
मैं डिटेल बताना चाहूँ तो हमारे किसान साथियों से मेरा एक यही निवेदन है कि आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जो सुविधाएं हैं उन सुविधाओं की पूरी जानकारी रखें। आज स्मार्टफोन हमारे हर घर में, हमारे हर परिवार में मौजूद है। अगर आपको अपनी ज़मीन का खाता विभाजन करवाना है तो आपको कहीं भी अनावश्यक रूप से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे उसका आवेदन पत्र प्रस्तुत कीजिए। जैसे ही आपका आवेदन हमारे तहसील कार्यालय में ऑनलाइन प्राप्त होगा, हमारी प्रक्रियाएं उसी दिन से प्रारंभ हो जाएगी और हमारा कार्मिक ऑटोमेटिक आपसे जाके संपर्क करेगा और आपके खाते का विभाजन, जो भी आपकी पसंदीदा ज़मीन को आप बांटना चाहते हो वैसे उसका विभाजन तैयार करेगा। दूसरा, जमाबंदी में अगर पूर्व में किसी भी तरह का जाति का अंकन अगर गलत हो गया, अगर किसी के पता गलत है, किसी के पिताजी का नाम गलत है, तो ये एक सामान्य सी छोटी सी समस्या थी, लेकिन हमारे किसान साथी के लिए बहुत बड़ी दुविधा बन जाती थी। आज हमने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर सारा रिकॉर्ड उपलब्ध करवा दिया है। उनको शुद्ध करवाने के लिए भी आपको छोटी सी एक समस्या है तो आप तत्काल अपने ई मित्र पे जाइए और ई मित्र पर जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। ऑनलाइन आवेदन शुरू होते ही आपका हमारी प्रक्रियाएं प्रारंभ हो जाएगी और सारी सेवाओं के लिए टाइम बाउंड फिक्स किया हुआ है। आपको निश्चित समय में अनिवार्य रूप से आपका समस्या का समाधान किया जाएगा। वर्तमान समय में कृषि रहन पोर्टल जो कि राजस्व अधिकारी ऐप के द्वारा उपलब्ध करवाया गया है, उसके माध्यम से सिक्स वन का जो नामांकन है संबंधित बैंक के द्वारा सीधा पटवारी की S S O I D पे उपलब्ध होता है, ऑनलाइन और पेपरलेस। संबंधित पटवारी द्वारा निश्चित समय में उस पर कार्रवाई करते हुए उसको आगे अपने संबंधित भू अभिलेख निरीक्षक को प्रेषित किया जाएगा। वो भी टाइम बाउंड प्रोसेस है। संबंधित पटवारी और भू अभिलेख निरीक्षक जैसे ही अपनी कार्रवाई पूरी कर देंगे, वो राजस्व अधिकारी ऐप के माध्यम से S S O I D के थ्रू संबंधित तहसीलदार जी के पास आ जाता है और संबंधित तहसीलदार जी के द्वारा जैसे ही वो लॉक किया जाता है उसकी जमाबंदी ऑटोमेटिक बैंक के नाम रहन दर्ज हो जाता है और हमारे किसान साथी घर बैठे लोन प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में पहले इतनी विसंगतियां थी कि जिससे हमारे किसान साथियों को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता था।
जी।
कृषि रहन पोर्टल हमारे गरीब किसानों के लिए एक लाइफ लाइन साबित होगा भविष्य में। और वर्तमान में मैं देख रहा हूं कि कृषि रहन पोर्टल के माध्यम से गरीब किसान जिस बेचारे के पास पैसे नहीं है और वो अपनी जमीन गिरवी रख रहा है, उस जमीन को गिरवी रखने के लिए भी उसको चक्कर लगाने पड़ेंगे। अब ये सारी प्रक्रिया पेपरलेस कर दी गई है और टाइम बाउंड कर दी गई है।
जी।
तो बहुत बड़ा एक नवाचार है रेवेन्यू के डिपार्टमेंट में, जो कि हमारे किसान साथियों के लिए एक वरदान साबित होगा। उसके अलावा एक और नई चीज़ शुरू की गई है वर्तमान में, ऑटो म्यूटेशन, जिसको हम स्वतः नामांकन कहते हैं।
जी।
हमारे किसान साथी अपनी ज़मीन को किसी दूसरे साथी को बेचते हैं या उसको गिफ्ट करते हैं या किसी अन्य तरीके से उसका ट्रांसफ़र करते हैं।
ट्रांसफ़र करने के लिए पंजीयन की प्रक्रिया ई पंजीयन सॉफ्टवेयर पे पहले से ही ऑनलाइन पूरे राजस्थान में उपलब्ध है।
जी।
वर्तमान समय में ई पंजीयन सॉफ्टवेयर को ई धरती सॉफ्टवेयर से कनेक्ट कर दिया गया है।
जी।
जैसे ही हमारा किसान साथी अपनी ज़मीन का ट्रांसफ़र करने के लिए, जिसको हम सामान्य भाषा में कहते हैं रजिस्ट्री करवाना, रजिस्ट्री करवाने के लिए पंजीयन ऑफिस में जाता है तो पंजीयन ऑफिस में ई पंजीयन सॉफ्टवेयर के माध्यम से ऑनलाइन रजिस्ट्री होती है।
जी हाँ।
जैसे ही ऑनलाइन रजिस्ट्री दर्ज होगी उसका म्यूटेशन ऑटोमेटिक दर्ज हो जाएगा और दर्ज होकर म्यूटेशन पेपरलेस वो ई धरती सॉफ्टवेयर पे संबंधित तहसील के पास आ जाएगा और वहीं से उसके सैंतालीस दिन की काउंटिंग शुरू हो जाती है।
जी हाँ। शुरू हो जाएगी,
तो जैसे ही रजिस्ट्री कराएगा उसका नामांकन की प्रक्रिया भी ऑटोमेटिक शुरू हो जाएगी और सैंतालीस दिन में करना ही करना है, उसको किसी भी सूरत में डिनाई कोई नहीं कर सकता।
शुरू हो जाएगी, करना पड़ेगा। जैसे पंचायत पहले लटका देती थी कि आ, मीटिंग होगी उसके बाद हम नामांतरण खोलेंगे, पटवारी आया नहीं आया, तो अब उन समस्याओं से निजात मिल गई है आ, हर आम आदमी को।
जी। जी।
उसकी प्रक्रिया जैसे ही आपने रजिस्ट्री करवाई उसके बाद स्वतः ही वो प्रक्रिया शुरू हो जाती है और सैंतालीस दिन के अंदर अंदर उनका नामांतरण खुल जाता है।
जी। जी।
ये बहुत अच्छी बात बताई है आपने तहसीलदार साहब।
आज आप देखेंगे जयपुर ज़िले की तो मैं बता दूं, मेरे बस्सी तहसील की बता दूं, हर पटवारी अपने मुख्यालय पे वर्किंग आवर्स में उपलब्ध रहता है।
जी।
हर पटवार मुख्यालय पे पटवारी का नाम, उसके मोबाइल नंबर, उसका कार्य दिवस और अगर वो किसी भी सरकारी कार्य से अपने हेडक्वार्टर छोड़ के बाहर जाता है, तहसील में जाता है या अन्य पटवार मंडल में जाता है या उप तहसील में जाता है, तो उसका इंद्राज वो अपने कार्यालय के बाहर अनिवार्य रूप से करेगा कि वो इतने बजे से इतने बजे तक इस कार्य से कार्यालय के बाहर उपलब्ध रहेगा या कार्यालय में।
हम्म। करके जाएगा, यानी कार्यालय के बाहर कोई पट्टिका लगी होती है उसके ऊपर वो दर्ज करना अनिवार्य है कि वो फला काम के लिए फला जगह जा रहा और इतने समय बाद लौटेगा, ताकि आने वाले किसी भी भाई को परेशानी का सामना ना करना पड़े, उसको पता हो कि संबंधित अधिकारी यहाँ नहीं है, इतनी देर बाद आएगा, तो वो अपना शेड्यूल बनाकर उससे मिलने की तैयारी रख सकता है।
जी। जी। जी।
ये बहुत ही अच्छा कार्यक्रम शुरू हुआ है जिससे हमारे भाइयों को बहुत बहुत फ़ायदा मिलेगा। और आप कुछ कह रहे थे?
इसके साथ ही आज हमारे जो सारे पटवारी गिरदावर हैं उनके लिए एक स्मार्ट आईडी कार्ड भी जारी किया हुआ है।
जी। जी।
आज हर पटवारी गिरदावर अपने पास अपनी आइडेंटिटी रखेगा।
जी हाँ।
साथ ही उन सबको अपने मुख्यालय पर दोपहर तक अनिवार्य रूप से उपस्थित रहना पड़ेगा। अगर कोई अनिवार्य सरकारी कार्य है तो भी उसके लिए दोपहर बाद ही मुख्यालय छोड़ेगा। दोपहर तक अनिवार्य रूप से अपने मुख्यालय पर निवास करके और अपने काश्तकारों की पहले समस्याओं का समाधान करेगा, उसके बाद में ही अब दोपहर बाद अपना कार्यालय छोड़ेगा।
यानी आप ये कहना चाहते हैं कि अब हर तहसील मुख्यालय पर संबंधित अधिकारी दोपहर तक मौजूद रहेगा ही रहेगा, तो हर दर्शकों को ये पता होना चाहिए कि अगर वो किसी भी काम के लिए तहसील मुख्यालय जाते हैं, क्योंकि तहसील मुख्यालय गांवों से बहुत दूर होता है, बारह पंद्रह बीस बीस किलोमीटर की दूरी होती है, तो वो अब ये निश्चित समय है बारह बजे तक या एक बजे तक वो वहाँ जाएगा तो वहाँ संबंधित अधिकारी मिलेगा और उसकी समस्या का निस्तारण होगा। दोपहर बाद अगर अधिकारी मुख्यालय छोड़ता है तो दिक्कत हो सकती है, इसलिए उनको दोपहर पहले पहले कोई भी समस्या हो उसके लिए वहाँ पे जाकर के वो अपनी समस्या का समाधान करा सकता है।
जी।
और इसके अलावा
साथ ही जो प्रत्येक काश्तकार जो भी कोई भी अपना आवेदन पत्र लेकर आता है तो उसकी पावती अवश्य प्राप्त करे। वो पावती जैसे ही प्राप्त करेगा, प्रत्येक सेवा का एक समय निर्धारित किया हुआ है, जैसे जमाबंदी तीन दिन, पत्थरगढ़ी सीमा ज्ञान पंद्रह दिन, नामांकन सैंतालीस दिन, उसी प्रकार से आपके पास उसका प्रूफ रहेगा। प्रूफ के लिए जैसे ही आपके पास में पावती प्राप्त होगी, आप निश्चिंत होकर के अपना अन्य कार्य करिए, उस समयबद्ध तरीके से आपकी समस्या का अनिवार्य रूप से समाधान किया जाएगा। और पावती की व्यवस्था न केवल पटवारी के स्तर पर है बल्कि वो तहसील के स्तर पर भी है और अन्य कार्यालयों के स्तर पर भी की गई है। तो जयपुर संभाग में तो आज लोक सेवा गारंटी अधिनियम हंड्रेड परसेंट लागू हो गया है और प्रत्येक पावती दी जा रही है प्रत्येक एप्लीकेशन की और समयबद्ध तरीके से उसका निस्तारण किया जा रहा है।
तहसीलदार साहब, एक बात मैं और पूछना चाहूँगा आपसे कि आपने बताया कि हमारे हर जगह ई मित्र है, वहाँ पर आ, हमारे दर्शक भाई, किसान भाई, जो ग्रामीण भाई हैं, वहाँ जा कर के अपनी रजिस्ट्रेशन करवा करके समस्या का निस्तारण पा सकते हैं। इसके अलावा आजकल डिजिटलाइजेशन हो गया है, हर आदमी के पास मोबाइल है और घर में आ, बहुत से लोग पढ़े लिखे होते हैं, तो क्या ये उस मोबाइल के माध्यम से भी इन समस्याओं का निस्तारण हो सकता है? वो आपके वेब पोर्टल पर, जैसा कि आपने बताया, कृषि रहन पोर्टल पर जा कर के अपनी समस्याओं का समाधान पा सकता है, या जो ई मित्र पे हम सुविधाएं ले, लेते हैं वो हम क्या मोबाइल के जरिए ले सकते हैं?
कुछ सुविधाएं ऐसी है जिनके लिए राज्य सरकार द्वारा निश्चित फीस का निर्धारण किया गया।
अच्छा,
उस फीस का टोकन ई मित्र के माध्यम से ही जमा होता है, वो आप व्यक्ति या काश्तकार है अपने स्मार्टफोन के द्वारा नहीं दे सकता।
सही कटेगा। हम्म हम्म
वैसे मैं बता दूं, अपने मोबाइल के माध्यम से काश्तकार अपनी ज़मीन का सारा रिकॉर्ड देख सकता है। और एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा, जो नक्शा, जो एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, आज सारे नक्शे डिजिटल रूप से अनिवार्य रूप से भू नक्शा पोर्टल पे उपलब्ध है और उस नक्शे की कॉपी हमारा प्रत्येक किसान भाई है वो अपने मोबाइल पे आराम से घर बैठे देख सकता है और उसका प्रिंट भी ले सकता है।
जी हाँ, और उसका प्रिंट भी ले सकता है, वो सुविधा निःशुल्क है।
वो सुविधा निःशुल्क है, उसके लिए किसान भाई को कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है और उसे देख भी सकता है कि मेरे खेत के आकार किस तरह का है और मेरा खेत पूरा है या नहीं है या किसी को तरह की कोई उसमें समस्या है।
हाँ
तो जमाबंदी
तहसीलदार साहब, बिल्कुल अच्छा जवाब आपने दिया। मैं ये कह रहा हूँ कि गांव में किसानों से जुड़े, ग्रामीण भाइयों से जुड़े बहुत सारे प्रकरण होते हैं, भूमि विवाद से जुड़े हुए बहुत सारी समस्याएं होती है, उनको वो आपके तहसील स्तर पर आप कैसे निस्तारित करते हैं? अगर वो ई मित्र ना जाकर के सीधा आपके तहसील हेडक्वार्टर जाता है तो वहाँ क्या सुविधाएं हैं ताकि उनको उन विवादों का निपटारा मिल सके?
देखिए, अगर हमारा किसान साथी अपनी ज़मीन संबंधी कोई भी समस्या को लेकर के सीधा हमारे तहसील कार्यालय आता है तो हमारे पास प्रत्येक ज़मीन के विवाद अलग-अलग तरीके के होते हैं।
जी,
उन अलग-अलग तरीके के विवादों को समाधान करने के लिए तहसील में अलग-अलग सेक्शन बने हुए होते हैं।
जी हाँ,
सबसे पहले तो हमें देखते हैं कि वो विवाद कौन से सेक्शन का है।
जैसे ही हमें सेक्शन डिसाइड कर लेते हैं, संबंधित उस सेक्शन के जो ऑफिस बाबू है, इंचार्ज है, उसको बुलाया जाता है और उसको वो एप्लीकेशन ट्रांसफ़र की जाती है।
ट्रांसफ़र कर दी जाती है।
जैसे एप्लीकेशन ट्रांसफ़र की जाती है, हम उसी वक्त संबंधित काश्तकार से पूछ लेते हैं कि आपका विवाद की डिटेल क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है। तत्काल जैसे ही किसान भाई एप्लीकेशन दे के जाता है, हम उसको उसकी पावती उपलब्ध करवा देते हैं।
जी।
तत्काल हम संबंधित पटवारी और गिरदावर, हमारी जो फील्ड की मशीनरी है वो पटवारी और गिरदावरी ही है।
जी।
तत्काल हम उस समस्या पर हमारे पटवारी और गिरदावर से मौका रिपोर्ट लेते हैं।
जी।
उसके बाद में हम डिसाइड करते हैं, क्योंकि कुछ प्रकरण ऐसे होते हैं जो हम मध्यस्थता के द्वारा निपटा सकते हैं, कुछ प्रकरण ऐसे होते हैं जिसमें हमें पुलिस कार्रवाई भी करनी पड़ती है, और कुछ प्रकरण ऐसे होते हैं जिनको रेवेन्यू कोर्ट में भी ले जाना पड़ता है।
जी। जी हाँ। जी।
तो हर प्रकरण का नेचर अलग अलग होता है, जैसा उसका नेचर होता है उसी तरीके से उसके समाधान करने का प्रयास किया जाता है। और कोशिश तो ये करते हैं हम कि अधिकांश मामले मध्यस्थता के द्वारा गांव के किसी अच्छे समझदार व्यक्ति की मध्यस्थता करवा के हम समझौता करवा दे तो वो विवाद वहीं समाप्त हो जाता है, ताकि अनावश्यक कोर्ट कचहरी के चक्कर काटना जिसमें समय की बर्बादी होती है, धन की बर्बादी होती है, जो कि हमारे किसान साथी के लिए बहुत ही मुश्किल होता है।
हम्म, बिल्कुल।
तो कोशिश करते हैं कि मध्यस्थता के द्वारा निपटारा हो, फिर भी नहीं होता है तो हम पुलिस कार्रवाई या संबंधित रेवेन्यू कोर्ट का सहारा लेते हैं।
हाँ, आपने सही बताया। मैं अगला सवाल मेरा यही था कि भूमि को लेकर जो राजस्व न्यायालयों में मामले लंबित होते हैं उनका शीघ्र निस्तारण कैसे हो, इसके बारे में आप कुछ जानकारी देना चाहेंगे?
देखिए व्यास जी, ये एक बहुत बड़ी विडंबना है और मैं व्यक्तिगत रूप से मैंने देखा भी है कि भूमि संबंधी जो रेवेन्यू कोर्ट में मुकदमे होते हैं वो मुकदमे सालों दर सालें चलते हैं और एक एक पीढ़ियाँ खत्म हो जाती है तो भी उन प्रकरणों का निस्तारण नहीं होता है।
सालों साल चलते हैं। बिल्कुल, पीढ़ियाँ खत्म हो जाती है, नहीं हो पाता।
मैं बताना चाहूँगा कि इन प्रकरणों के निस्तारण में एक तो ये होता है कि फील्ड का जो स्टाफ है वो स्टाफ पर्याप्त नहीं होता है।
जी।
कई बार पोस्टें कोर्ट में वैकेंट चलती है, जैसे पोस्टें वैकेंट चलेगी तारीखों पे तारीख चलती रहती है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
उसके अलावा कुछ सीपीसी के प्रावधान ऐसे हैं जो कोर्ट के मामलों को सुलझाने में अनावश्यक देरी या विलंब पैदा करते हैं और उन सीपीसी के प्रावधानों का कोर्ट के लिए पालन करना अनिवार्य रूप से होता है।
बिल्कुल। जी।
हम जानते हैं कि इसका समाधान ये होगा, लेकिन सीपीसी के प्रावधान ऐसे हैं जो उनके सामने आते हैं। हम तो निवेदन यही करना चाहते हैं कि ज़मीन संबंधी कोई भी अनावश्यक विवाद पैदा नहीं हो, ताकि कोर्ट में नहीं आना पड़े। अगर फिर भी कोर्ट में कोई मुकदमा आता है तो हम तो यही कहना चाहेंगे कि अपने जो भी संबंधित एडवोकेट्स हैं वो लगातार पैरवी करें, फाइल में जो भी कमियां उन कमियों को लगातार पूरी करवाते रहें और फाइल को निर्णय पे लाए।
जी।
वैसे जो लोक अदालत है वो कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है और उस लोक अदालत के फैसले की एक और बात बता दूं, वो आपसी सहमति से होता है और आपसी सहमति से होने के कारण उसकी कोई अपील भी नहीं होती किसी भी कोर्ट में, उसको फुल एंड फाइनल माना जाता है ताकि आगे की कोई समस्या का समाधान हो जाता है।
बहुत अच्छी जानकारी आपने हमारे दर्शकों को दी प्रेमराज जी। आपने भू राजस्व से जुड़े मामलों की बहुत अच्छी जानकारी दी है। आशा करते हैं कि ये जानकारी हमारे ग्रामीण भाइयों और काश्तकार भाइयों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। आपने हमारे लिए कीमती समय निकाला, हमारे दर्शकों के लिए कीमती समय निकाला, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, नमस्कार।
नमस्कार।